Hi guys, welcome to my YouTube channel Anita's fashion as gardening. Friends, मैं आज आपको चंपा के पौधे की देखभाल के बारे में बताऊंगी। तो चलिए देखते हैं कि कैसे मैं वो देखभाल करती हूँ अपने पौधे की।
देखिए गाइस, ये मेरे चंपा का पौधा है। ये मैंने अभी इसको ज़मीन में लगाया हुआ, ये बहुत ही अच्छा ग्रो कर रहा है और गर्मी में तो इसका ग्रोइंग का समय होता है, बहुत ही अच्छा ग्रो करता है। देख रहे हैं ना कितने अच्छे से मतलब इसकी कई पत्तियां भी आ रही हैं। ये देखिए मैंने यहाँ से कटिंग किया, किया हुआ था तो इसमें भी पत्तियाँ आने लगी हैं इसमें, देख रहे हैं ना। देखिए इसमें ना आप इसमें इस पौधे में पानी की बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती है, ठीक है।
देखिए अगर इसमें आप ओवर वाटरिंग करेंगे ना तो इसकी जो जड़ें होती हैं वो ख़राब हो जाती हैं। तो आपको देखना है कि जो ऊपर की जो परत होती है मिट्टी की वो बिल्कुल सूख जानी चाहिए, तभी आप डालें। और ठंड में तो मतलब दो दिन तीन दिन छोड़ के ही डालें और गर्मी में आप एक टाइम दिन में डाल सकते हैं, ठीक है। और आप देख सकते हैं इसमें कितने सुंदर फूल आ रहे हैं, बहुत ही सुंदर लगता है। देखिए मैं इसमें इसमें खाद जो डालती हूँ मैंने खुद घर में बनाती हूँ। मैंने आप लोगों को पहले वीडियो में बताया था कि मैंने पत्तियों और गोबर से जो खाद बनाया था वही मैं इसमें डालती हूँ। तो देख सकते हैं बहुत ही अच्छा ये इसके लिए होता है और गोबर में तो ऐसी नाइट्रोजन की मात्रा होती है, बहुत अच्छा होता है। तो पहले मैं पेड़ के पास जो पौधे के पास जो जो ईंटें पत्थर है मैंने उनको अलग किया है, ऊपर नीचे मिट्टी की है। अब मैं जो मैंने खाद बनाया हुआ है इसको मैं इसमें डाल दूँगी, अच्छे से डालूँगी इसको। तो आप भी इसी तरीके के अगर करेंगे तो आपके पौधे में बहुत ही अच्छी मात्रा में फूल आएंगे। तो मैंने खाद डालकर मैं ऊपर नीचे मिट्टी को कर लूँगी जिससे कि अंदर वो मिक्स हो जाए। आप जो खाद है ना वो करीब मतलब कि ठंड में तो खाद की कोई ज़रूरत नहीं होती है, वैसे ही पौधा मरने लगता है, लेकिन ये गर्मी में आप डाल सकते हो। तो मैंने खाद डाल दिया है और उसको आगे पीछे किया मैंने ऊपर नीचे। आप देखिए इसमें पानी डाल देंगे। आपका, आपको ये ध्यान रखना है कि देखिए इसमें पानी की ओवर मात्रा नहीं होनी चाहिए। और अगर ओवर ओवर वाटरिंग करेंगे ना तो आपका जी जो पौधा होता है उसकी जो जड़ होती है वो ख़राब हो जाती है, क्योंकि इसकी जो जड़ जो होती है ना बहुत ही सेंसिटिव होती है ये। क्योंकि देखिए इसकी जो स्टीम होती है इसमें खुद ही पानी रहता है तो वो अपने वो खुद पौधे को ग्रो करता है। ये, ये देखिए मैंने कटिंग से ये मैंने ग्रो किया हुआ, ये भी बहुत अच्छा ग्रो हो रहा है, आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से ये ग्रो हो रहा है। तो इसमें इस पौधे में ज़्यादा केयर की भी ज़रूरत नहीं होती, बहुत ही मतलब अच्छा पौधा है ये। तो आप अपने घर में इसको लगा सकते हैं, सजा सकते हैं। देख रहे हैं ना कितना अच्छा मतलब इस बहुत ईजी तरीके से ग्रो हो जाता है। ये देखिए मैंने एक और अभी ज़मीन में ग्रो किया, ये भी बहुत अच्छे से ग्रो हो रहा है, है ना, देख रहे हैं ना, बहुत ही अच्छे से ग्रो होता है। तो फ्रेंड्स देख रहे हैं कितने सुंदर फूल आ रहे हैं। आप भी इसी तरह देखभाल करें और गोबर की सड़ी हुई खाद इसमें डालें तो बहुत ही अच्छे फूल आते हैं। तो आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो फ्रेंड्स आप लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर करें और जो वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो ज़रूर इसको सब्सक्राइब करें। देखिए जो मैंने कटिंग की थी ना, देखिए यहाँ से भी कितना अच्छा ग्रो हो रहा है, बहुत ही अच्छा, मतलब ये बहुत ही अच्छा पौधा है। इसमें इसको पानी की ज़्यादा ज़रूरत भी नहीं होती, आप ईजिली तरीके से ग्रो कर सकते हैं। आपने देखा है कि रोड पे इसको लगाते हैं क्योंकि इसमें पानी ज़्यादा देना ही पड़ता है। और और गर्मी में तो ये बहुत ही अच्छा ग्रो करता है। आप ठंड में देखेंगे तो ऐसा लगेगा कि मर जाए, पत्ते झड़ जाते हैं, लेकिन गर्मी में जैसे ही गर्मी आती है ना तो ये बहुत ही अच्छे सुंदर फूल आने लगते हैं और इसके फूल बहुत खुशबू वाले होते हैं। तो आप भी इसी तरीके से लगाइए। पानी का विशेष आप ध्यान रखेंगे। मैं आपको बार बार बोल रही हूँ कि ओवर वाटरिंग नहीं, क्योंकि मैंने भी एक दो बार ऐसा आ, मैंने लगाया था, कटिंग लगाई थी, लेकिन मैंने पानी बहुत ज़्यादा डाला तो मेरी जो जो कटिंग है वो ख़राब हो गई। तो फिर मैंने दूसरे तरीके से इसको लगाया था, इसमें मैंने पानी बिल्कुल कम डाला, तो अब मेरा ये बहुत ही अच्छा ग्रो कर रहा है। और देखिए पॉट में लगा, और एक बात और ध्यान रखिएगा, इस पौधे के लिए कम से कम छः सात घंटे की धूप ज़रूरी है। तो आपने जो अगर पॉट में लगाया है ना तो उसको भी आप कम से कम धूप दिखाते रहें, तभी ये अच्छे फूल देंगे, नहीं तो अगर इसको धूप नहीं दिखाएंगे तो इससे केवल पत्ते आएंगे, फूल नहीं आएंगे। तो।